अब जो कहानी हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो देश के प्रधानमंत्री को ज़रूर देखनी चाहिए बिहार के सीता मणी का एक यूवक अच्छी नौकरी छोड़कर उनका सपना पूरा करने में जुटा है सरकारी योजना की मदद से किसानों की आये दोगनी नहीं दसगुनी करने की कहानी है आपके टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे ये लहलाहते खेट बिहार में सीता मढ़ी के बर्खी गाउ में हैं यहरे भरे खुशाल खेट जिग्यासु सिंग के हैं जो आज से चार साल पहले 2016 में रांची के एक बड़े प्राविट फर्म में काम करते थे आज जिग्यासु अपने गाउं में रहकर केले और धान की खेती करते हैं जिसमें उन्होंने आधुनिक मशीन और तक्नीक का इस्तमाल किया है जिग्यासु ने सरकार की क्रिशी प्रोटसाहन योजना के तहट सौर उर्जा से चलने वाली स्प्रिंग्लर और कृतिम बारिश करने वाली मशीन लीग और उसका इस्तमाल खेती करने में कर रहे हैं इसमें ये फाइदा है कि बैसिकली इनसान जो है हम लोग खेतों में जाते हैं खाद छीटने लेबर दौरा यहाँ पर आप खाद एक वेंचुरी के माध्यम से इस वेंचुरी के माध्यम से आप जो है इस पाइपलाइन के थूँ आप अपने खेतों तक पहुँचा सकते है जिग्यासु बताते हैं कि सरकार से ये बेहत काम की मशीने 90 फीजदी सबसीडी पर मिली है जिससे उन्हें बड़ा फाइदा मिला है शेहर में प्राइवेट सेक्टर में अच्छी नौकरी करने वाले जिग्यासु के लिए खेती करना आसान नहीं था पर उन्हें ये फैसला क्यों लेना पड़ा जानिये पिता की खराब तबियत होने के वज़ह से जिग्यासु को गाउं आपस लोटना पड़ा लेकिन गाउं में जिग्यासु के लिए कोई काम नहीं था जिग्यासु कहते हैं कि खेती के लिए उन्हें गाउं की क्रिशी सलहकार से प्रेणा मिली और इंटरनेट से पढ़कर जिग्यासु ने खेती करना शुरू किया कि पूरे गाओं में या मेरे पूरे अपने सालक में किसी ने की खेती ने की थी को तो मुझको तो यह समझना था जा कि इस को करूझ कैसे तू इस पर मैंद पर गूगल-का-मतलब सोशल-मेडिया साइड का साहरा लिए और तुशल पर गूगल को Act कब उनको जड़ में डाल सकते हैं इन सब चीजों को स्टड़ी करके फिर मैंने उसी रूप में सारे काम को किया परंपरागत खेती को मौडरन और और और्गेनिक टक्नीकी से खेती करने से जिग्यासू अच्छा मुनाफ़ा कमा रहे हैं हसते हुए जिग्यासू कहते हैं कि मै अपनी कमाई दस गुना बढ़ा कर सामने जाना चाहता हूँ जिग्यासू को अपना ओफिस का काम छोड़ने का कोई गम नहीं है कोरुना संकट में लोगों की नौकरियां जाने के सवाल पर जिग्यासू कहते हैं कि खेती में महनत जरूर है लेकिन सरकारी योजनाओं का अगर सही लाब मिले तो मुनाफ़ा भी बहुत है यह किस तरह से आप इसको प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं यह आपकी अपनी काबलियत पर निरहर करता है और मैं तो सिर्फ आज की युवा से सिर्फ इतना ही कहूंगा कि अपनी कंफॉर्ट जोन से बाहर निकल लिए हम लोग एक आदी हो गया है एक कल्चर के एक सोसाइट हम लोग उस कमफॉर्ट जोन से बाहर नहीं निकलते हैं थोड़ा मेहनत तो करना पड़ेगा